हर हर महादेव, जय श्री kedarnath. दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और वीडियो में। और आज के आप लाइव दर्शन कर सकते हैं श्री kedarnath धाम से। आज की तारीख है 20 सितंबर 2024। जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, kedarnath धाम पर काफ़ी सारे यात्री पहुंचे हुए हैं जो बाबा kedarnath के दर्शन करने के लिए, और ये संख्या और बढ़ने वाली है आने वाले समय में। आप सभी के मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन भी आ रहे थे, खास करके kedarnath yatra से जुड़े हुए। उसमें आप मेरे से पूछ रहे थे कि अगर आप अपने बच्चों के साथ kedarnath की यात्रा की प्लानिंग कर रहे हो तो क्या आपको सितंबर मंथ में आना चाहिए या फिर आपको अक्टूबर मंथ में प्लानिंग करनी चाहिए। खास कर कि आप में से एक यात्री ने हमसे पूछा है, उनकी बच्ची की उम्र चार साल है, क्या उन्हें अभी प्लानिंग करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए। आप सभी को बता दूं, आपकी बच्ची की उम्र अगर चार साल है तो फिर आप उनके साथ एक चीज़ ज़रूर लेके आएँ, वो है गर्म कपड़े। मुझे पता है गर्म कपड़े आप ऑलरेडी कैरी करोगे, फिर भी आप उनके साथ थोड़े ज़्यादा गर्म कपड़े कैरी करें, क्योंकि मौसम अभी ठंडा होना चालू हो चुका है शाम के वक्त kedarnath धाम में, और आने वाले समय में और मौसम ठंडा होना चालू हो जाएगा। अभी आप देख सकते हो ये जो पहाड़ी हैं इन पर अभी बर्फ़बारी नहीं हुई है। जब इन पर बर्फ़बारी होना चालू हो जाएगी तो kedarnath धाम में माइनस में टेम्परेचर जाना चालू हो जाएगा। बाकी शाम के वक्त टेम्परेचर एक दो डिग्री के आसपास जा रहा है, तो गर्म कपड़े बहुत ज़रूरी हैं। साथ के साथ अपने छोटे बच्चों को लेके आ रहे हैं तो उन्हें अगर आप पैदल तरीके से ला रहे हैं तो मैं आपको कहूँगा आप पिट्ठू में उन्हें लेके आएँ, उन्हें पैदल यात्रा बिल्कुल ना कराएं। पैदल यात्रा में उन्हें बहुत ज़्यादा थकावट हो जाएगी और वो यात्रा नहीं कर पाएंगे। अगर आप उन्हें पिट्ठू में लेके आते हैं तो आसानी से उन्हें kedarnath की यात्रा करा सकते हैं, बट थोड़ा सेफ तरीके से यात्रा कराना, क्योंकि पिट्ठू वाले को बोल देना कि आपको हमारे साथ ही चलना है, आप आगे नहीं चलो। देखो, आप में से छोटे बच्चों को लेकर बहुत से लोग आते हैं kedarnath की यात्रा पर जिनकी उम्र दो साल से कम होती है। मैं उन्हें कभी भी रिकमेंड नहीं करता कि वो kedarnath की यात्रा पर छोटे बच्चों को लेकर आएँ। अगर उनकी उम्र चार साल या पाँच साल है तो उनके ऊपर थोड़ा ठंड का दबाव कम रहता है, बट गर्म कपड़े उनके साथ ज़रूर होने चाहिए। बाकी आप सभी देख रहे हो kedarnath धाम में काफ़ी सारे यात्री आए हुए हैं, काफ़ी सारे यात्री लाइन में लगे हुए हैं जो बाबा kedarnath के दर्शन करने के लिए आए हुए हैं। बाकी kedarnath परिसर के अंदर आपको इतने सारे यात्री देखने को मिल रहे हैं, ये संख्या और बढ़ेगी। जैसे ही मौसम और साफ़ होगा, स्नोफॉल होगी, यात्री और प्लानिंग करेंगे बाबा kedarnath की यात्रा पर आने के लिए। आने वाले दिनों में मौसम काफ़ी साफ़ रहने वाला है, ये मैं आपको बता दूं। तो अगर आप प्लानिंग कर रहे हो आने वाले दिनों में बाबा kedarnath की धाम पर आने के लिए, तो आप आ सकते हो। मेरी तरफ से बिल्कुल भी आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आने वाले तीन से चार दिन काफ़ी साफ़ मौसम रहने वाला है और तीन से चार दिन के बाद थोड़ा बहुत मौसम गड़बड़ हो सकता है, आपको बारिश देखने को मिल सकती है और उस बारिश के अंदर आपको स्नोफॉल भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि मौसम चेंज होगा तो अब kedarnath में स्नोफॉल चालू हो जाएगी। बाकी आप सभी देख लीजिए आज के प्यारे दर्शन और उनको भी दर्शन कराइए जो बाबा kedarnath के धाम पर नहीं आ पा रहे हैं किसी कारणवश, उनके साथ हमारी वीडियो को शेयर करिए जिससे कि वो लाइव दर्शन कर पाएँ डेली बाबा kedarnath धाम से और आसानी से अपनी मन की इच्छा पूरी कर पाएँ। बाकी मैं आप सभी को बताना चाहूँगा kedarnath की यात्रा पर अभी सात हज़ार से यात्री ज़्यादा पहुँच रहे हैं, मतलब कि डेली अगर संख्या की बात करें तो सात हज़ार यात्री तो पहुँच ही रहे हैं, उससे ज़्यादा ही पहुँच रहे हैं जो बाबा kedarnath के दर्शन कर रहे हैं, जो कि आपको यहाँ देखने को मिल सकता है कितनी सारी भीड़ भाड़ है और देख रहे हो आप kedarnath परिसर के अंदर। और बेसिकली आप सभी के क्वेश्चन मेरे पास और भी आ रहे हैं, खास कर कि मैंने कल वीडियो में आंसर भी दे दिया था आपको कि kedarnath में होटल का प्राइस क्या है, डोरमेट्री का प्राइस क्या है। फिर भी आप मेरे से यही क्वेश्चन रिपीटली पूछ रहे हो कि ऑफलाइन तरीके से क्या हमें वहाँ पे होटल मिल जाएगा या फिर नहीं। देखो, अगर आप यात्रा कर रहे हो तो मेरा रिकमेंड रहेगा कि आप मॉर्निंग के वक्त जितनी जल्दी पहुँच पाओगे उतना ही आपके लिए बेस्ट रहेगा। अगर आप बारह बजे तक kedarnath पहुँच जाते हो और वहाँ पर होटल की इंक्वायरी करते हो तो आपको ऑफलाइन होटल मिलने के चांस 90 परसेंट होते हैं। बट अगर आप थोड़ा लेट होते हो, तीन से चार बज जाते हैं या चार से पाँच बज जाते हैं, तो उस टाइम जो यात्री जल्दी पहुँच रहे हैं वो होटल होटल बुकिंग कर लेते हैं और उन्हें होटल नहीं मिल पाते हैं। तो ये एक होटल का मैं आपको बता रहा हूँ कि ऑफलाइन तरीके से भी आप होटल बुक कर सकते हो। अगर आप ऑफलाइन तरीके से होटल बुक करना चाहते हो तो इस तरीके से टाइमिंग को मैच करके होटल के बुकिंग करें। अगर आप ऑनलाइन होटल बुक करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं नंबर दे रखा है, जहां से आप अपने लिए होटल बुक कर सकते हो, डॉर्मेट्री बुक कर सकते हो और कैंप बुक कर सकते हो। बाकी अगर आप प्लानिंग कर रहे हो चार धाम यात्रा की या फिर दो धाम यात्रा के लिए या फिर स्पेशल kedarnath yatra के लिए, तो उसकी भी क्वारी आप इस नंबर से कर सकते हो। आपको सारी की सारी डिटेल आपको मिल जाएगी व्हाट्सएप के माध्यम से। बाकी आप सभी आज के लाइव दर्शन करिए बाबा kedarnath धाम से और कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव जरूर लिख के जाइए जिन्होंने ये वीडियो देखी है। इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलता हूँ आपसे जल्द ही नई वीडियो में और नई वीडियो में आपको जल्द ही लाइव दर्शन कराता हूँ बाबा kedarnath धाम से। बाय बाय, टेक केयर, जय श्री kedarnath. kedarnath जी आप सभी की मनोकामना पूर्ण करें।